श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? आज 25 मई है, बुधवार का दिन है और दशमी तिथि है। केवल आपको आकड़े के पेड़ के वहाँ पर छू करके आपको कुछ ऐसी चीज़ें बोलनी है जिससे आपके जीवन में विघ्नहर्ता गणेश की विशेष कृपा होने वाली है। बहुत ही आसान सा उपाय है, हर कोई उपाय ये कर सकता है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, इसीलिए चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखें। देखिए, बड़े ही ध्यान से सुनना है आपको, क्योंकि ये जो उपाय है ये आपके जीवन में बुध ग्रह की स्थिति को मजबूत करेगा। यदि आपके जीवन में कोई भी विघ्न आ रहा है तो विघ्नहर्ता गणेश आपके जीवन से विघ्नों को दूर करने वाले हैं। आज प्रीति योग भी है और आयुष्मान योग भी है, तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। क्या करना है आपको, एक लोटा जल लेकर के जाना है, साथ ही में आपको एक नाड़ा लेकर के जाना है, मोली का धागा लेकर के जाएं और थोड़ा सा सिंदूर लेकर के जाएं, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें लेकर के आकड़े के पेड़ के वहाँ पर जाएं। अब देखिए, आकड़े का पेड़ कैसा होना चाहिए, जो थोड़ा पुराना हो, जो थोड़ा पूजनीय हो, हो सके तो मंदिर में जो आकड़े का पेड़ लगा रहता है उसकी आपको पूजा करनी है बुधवार के दिन। बुधवार के दिन आकड़े के पेड़ में साक्षात गणेश जी का वास होता है, तो आपको आकड़े के पेड़ की पूजा करनी है। क्या करेंगे, सबसे पहले जल का पात्र आप डालेंगे, थोड़ा सा आप जो सिंदूर लेकर के आए हैं, सिंदूरिया कलर का सिंदूर लेना है, भले एक चुटकी सिंदूर लें, और गणेश जी को मतलब आकड़े के पेड़ को आपको तिलक करना है। तिलक करते समय सिंदूरम शोभनम रक्तम सौभाग्यम सुखवर्धनम शुभदम कामदम चेव सिंदूरम प्रतिग्रहताम, इस श्लोक का आपको जाप करना है। एक बार जाप कर लें, अगर नहीं बोल पाते हैं तो आप केवल सिंदूर चढ़ा दें जय श्री गणेश बोल करके, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एक मोली लेना है, मोली का जो धागा है ना, आपको नाड़ा लेना है और उसे आपको आकड़े के पेड़ के वहाँ पर बांध देना है और आपके जीवन में जो भी विघ्न आ रहे हैं उसे दूर करने की प्रार्थना करनी है और जो भी आपकी मनोकामना है उसे पूरी करने की आपको प्रार्थना करनी है, ठीक है। जब आप ये नाड़ा बांधेंगे, जब आप गठान बांधेंगे और आपकी जो भी मनोकामना है वो बोल करके इसे आपको बांध देना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जहाँ पर आपने नाड़ा बांधा है उस पर और आकड़े के पेड़ के वहाँ पर आपको हाथ लगाना है और आपको ओम श्री विघ्नेश्वराय नमः इस मंत्र का कम से कम 11 बार जाप करना है। देखिए, यदि आप कुछ भी नहीं कर पाते हैं तो केवल आंकड़े के पेड़ को छू करके इस मंत्र का आप जाप कर लें कम से कम 11 बार। आपके जीवन में जो भी विघ्न है, आपके जीवन में जो भी दुख है, जो भी तकलीफ है, जो भी संकट है, जो भी विपदा है, सब दूर हो जाएगी। बहुत ही अचूक उपाय है, ज़रूर करिएगा। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।